शोविस ड्रामा के प्यारे वीवर्स वो शाम दीद ड्रामा सीरियल दिल अवेस की नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग दिखेंगे कि सिकंदर की मा सिकंदर से पूछती है कि बेटा आहिर तुम कब तक इस तरह रिष्टों से इनकार करते रहोगे मैं भी चाहती हूँ कि तुम्हारे सर पर सिहरा सजा हुआ देखू लेकिन तुम तो मेरी कोई बात नहीं सुनते मैं इतने मुश्किलों से एक से एक बढ़कर लड़की ढूँग कर लाती हूँ लेकिन तुम्हें कोई लड़की पसंद ही नहीं आती क्या तुम किसी को पसंद करते हो इस बात पर सिकंदर कहता है कि अम्मी आप ये कैसे बाते का रही है ऐसे कोई बात नहीं है मैं अगर किसी को पसंद करता भी तो सबसे पहले आपको बताता लेकिन अब मुझे लगता है कि आपके बेटे को कोई लड़की पसंद आने ही वाली है सिकंदर की मा कहती है क्या वाके ही ऐसा है अगर कोई लड़की तुम्हें पसंद है तो बताओ मैं फोरण उसके घर रिष्टा लेकर जाऊंगी सिकंदर कहता है अम्मी अभी आप सबर करें अबी तो मुझे खुद भी नहीं पता कि वो कौन है और कहां से आई है सिकंदर की मा बहुत बेसबरी हो रही होती है और कहती है कि तुम बस मुझे बताओ कि वो लड़की है कौन बाकी मैं खुद पता कर लूँगी फिर सिकंदर दूप में खड़ा फारिया का इंतजार कर रहा होता है वो दोनों हवेली से बाहर जा रहे होते हैं सिकंदर को अकेले खड़ा देखकर दिल आवेज उसे कहती है कि आप यहां दूप में क्यों खड़े हैं अंदर आ जाए जिस पर सिकंदर थोड़ा जिजग कर उसे बताएगा कि नहीं वो मैं बस फारिया का इंतजार कर रहा था बलकि फारिया आ गई इतने में फारिया वहां पहुँच जाएगी और दिल अवेज से कहेगी कि तुम यहां क्या कर रही हो जाओ किचन में देखो कोई काम होगा दिल किचन में जाने के लिए मुड़ेगी तो सिकंदर फारिया से पूछेगा कि कौन है यह तुम्हारी कजन है क्या जिस पर फारिया उसे कहेगी नो नो शीज आवर मेट जिस पर दिल आवेज का बहुत ज्यादा दिल दुखता है और वह बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है बहुत रोती है अका भी उसे तसली देते हुए कहती है कि अल्ला पर भरोसा रखिये सब खीक हो जाएगा दूसरे तरफ फारिया के वालिदें सिकंदर को फारिया के लिए पसंद करके बैठ गए है यारे वेवर्स कौन कौन इस द्रामे को देखता है अपनी तीम की राय के जहार कुमेंट सेक्चन में जरूर कीजिएगा प्लीज मज़ी ट्रामा अपडेट्स के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें शुक्रिया